बिगना हर्ता श्री गडेशा श्री गडेशा श्री गडेशा श्री गडेशा चलिए मुशक जी अब समय आ गया है मुशक जी वेद माता को मुक्त कराकर उस दुष्ट दुर्गमा सुर्दवारा संसार में फैलाए अज्यानता को दूर करने का आगे बढ़िए मुशक जी प्रभू, यहां तो दो चारे भ्यान का सुरू है हम सुरक्षित रहेंगे ना प्रभू मुशक जी, मुझे असुरों की चिन्ता नहीं माने मुझे एक विशेश प्रयोजन से यहां भेजा है मुझे वेद माता को यहां से मुक्त करना है इसलिए हमें अपने प्रयोजन के प्रती सतर्क रहना चाहिए किसी से युद्ध करने में अपना समय व्यर्थ नहीं करना चाहता मैं इसलिए कदाचित हमारा गुप्तु रूप से ही भीतर जाना उचित होगा मुशक जी, पूर्व में भी लगुआ कार धारन करने पर हमारा पच सुगम हुआ था तो हम एक बार पुना वही युक्ति अपना लेते हैं उचित है प्रभू अब ही तक छाया सुर्णोटा क्यों नहीं इतना समय क्यों लगा है उसे माता मेरा माल दुशन कीजिये माता मुझे बताईए मेरा नगर सुरशीत तरिनमा क्याच है शुर्ण उस बालत को हुटाने में सफल तो हो गया न मा मा दुशन दीजिये मा दुशन दीजिये मूर्ग दर्शन दीजिये, दर्शन दीजिये मूर्ख, क्यों दर्शन दूर है तुझे? हाँ, मेरी दुविदा है ये तु भग ठेरे मेरा इसलिए तेरे पुकारने पर यहां आने के लिए विवश हूँ मैं माता, माता, माता अपने इस भगती साहे तक केजिये माता सुन चुकी हूँ, तेरा प्रश्ण में सुन चुकी हूँ, इसलिए एक चतुर बालक के समान मुझे बहलाने का प्रयास मत कर और सुन, ध्यान से सुन, तेरा वो सेवक छाया सुर्टो गया और वो बालक माता? तू यहाँ मुझसे प्रश्ण करने में समय व्याड़ कर रहा है और इस संत्राल में, गणेश तेरे नगर में प्रवेश कर रहा है यह क्या? यह मेरे असूर अत्री, उचे सर में क्यों हो रहा है? कहीं वो बालक बीतर तो नहीं आ गया वहीं उसको लाल के पीछे हैं अभी तुस्तक कुछ कुशल प्रतीत होता है मुझे अपने असूरों को लीचे चाकर सतब कर देना चाहिए उस बालक बंदी बनाना अटी आवश्यक तो ये है दुर्गमासूर का कच्छर नगर चलिए मुशक जी हमें सीधी दिशा में ही जाना है मुशक जी शीगरता केजिए आगे बढ़िए समालका मुशक जी बच्छे अरे हारे हामें बहुती सा तरकता से जाना होगा मुशक जी जाओ इतार जी मदिरा मदिरा काण दो मान बाक्षण करो मान बाक्षण करो ये स्थान रिखते हैं यहां से निकलिए मुशर जी कहीं किसी और से संकट ना जाए मुशर जी कुशल है क्ये क्या मुशर जी बचिए मुझे इस लौग को रक्षित करना होगा मुशर जी शीगरता केजिए कहें दीपक की लौग उचना जाए मुशर जी शीगरता केजिए दीपक की लो, हमें बुछने नहीं देनी है मुशक जी अरे, नहीं, मुशक की शिक्रता से निकल ये प्रभू, क्या हम कुछ अधे के छोटे नहीं हो गए मुशक जी यही अतियावश्यक है वेद माता तक पहुचने का यही एक मात रुपाय है मुशक जी, मा का दीपक तो हमें उसी दिशा में ले जा रहा है इसका अर्थ है कि वेद माता उसी भवन के भीतर स्थित है चलिए मुशक जी, उस त्वार के भीतर चलिए हाँ प्रभू वेद माता, हम आप तक पहुच ही गए आप चिंतावत केजिए मुशक जी, शेगरता केजिए प्रतीत होता है, यह द्वार बंद हो रहा है मुशक जी, छलांग लगाईए, छलांग अरे, इन्होंने तो प्रवेश्ट वार बंद कर दिया चलाओ, हमें चलकर यह कुंजी, महाराज दुरगमासुर को देनी है मा, यह मार्ग तो बाधित हो चुका है, कृपिया हमें अन्य मार्ग दिखाईए मुशक जी, दीपक में इस्थित मा की शक्ती तो यही संदेश दे रही है, कि वेद माता तक पहुचने का यहीं एक मात्र मार्ग है अर्थात, सर्व प्रथम हमें, दुरगमासुर से वो कुंजी प्राप्त करने होगी प्रभू, यह क्या कर है आप, दुरगमासुर से कुंजी प्राप्त करना तो बहत्ति अगनी मा प्रवेश करने के समान है वो जो भी हो मुशक जी किन्तु हमारी समक्ष वही एक मात रुपाय है मुशक जी हम वेद माता की अत्यन्त निकट पहुँच चुके हैं किन्तु कुंजी हमें अभी प्राप्त करनी है परन्तु मैं इस स्थिती में मा के दीपक को संकट में नहीं डालना चाहता तो मैं दीपक को आपके साथ यहीं छोड़कर आगे बढ़ूँगा कुंजी प्राप्त करने के उपरांत मैं आपको यहां से ले जाऊँगा मा मैं शीगर लोटूंगा किन्तु अभी इस समय मेरा आपके बिनाही आगे बढ़ना अनिवार्य है मुझे आग्या देजिये मा आप जिन्ता मत किज़े तभी आपके अनुपस्थेदी मा मा माधागा दिपक सुरक्सेद रखूंगा अवश्य यह मार्ग दुर्गमा सुर्के भवन की ओर जाता है मैं वहीं जाता हूं क्षुरिया कर दो शिर्टारान मार्यमा जर नरता है मिलाओव एक्स्पशत्र एक्सपार्य। शमा महाराज, ये लिजे महाराज, फड़ाओ, वेद माता, तुम सबी बताओ मुझे, कि तुमने किसी भारी विर्टी को मेरे नगर में परवेश करते हुए देखा है क्या? मैं कहां आगे रहा, मुझे यहां से निकल कर भुबन की ओर जाना चाहिए अरे, नहीं, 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 मैं तु यहां उलज गया यह तो संकर्ट का संकेत है अरे, अरे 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 ममातागी दिटक युश्मता, उसका थार, दोनों यह दिखे किन तो मैंसे सुरक्षित रखनावा, कड़ अपया सभ़लाई भूलाई अरे, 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 भूलाई मुशक जी के गंद पहुँच गई है अरे, अरे, यह क्या यह क्या हो रहा है नहीं, नहीं, नहीं सुनो, तुम सभी सुनो एक बारक के प्रती, सचेत और सामधान रहना कुछ भी संदीगत कटित हो, तो मुझे उसी शड़ सूचित करना कोई भारी वक्ती दिखाई दे तो उसे मेरे समक्ष प्रस्तूच करना समझ गए? जी महराज, जी महराज महराज आपके लिए मैं ये प्रस्तूच करूँ कहीं मुझे ये देख नाले हम कहीं में टाई मैं मैं जएए ऐसा क्यों परतीद हो रहा है मझे जैसे वो बालक मेरे बहुत निकट ही है जैसे उसे मैं सूंग सकता शीकर मुझे कहीं छिपना होगा ये रही कुंजी बाबू कहें आप इसे कुला कराईयो बाबू मुझे दुर्गमा सुर्सेव कुंजी प्राप्त कर यहां से निकल लाई होगा किन्तु ऐसे तो यहां से मैं कभी भी नहीं जा सकूँगा मुझे कोई युक्ती सोचकर इनका दिहान यहां से भटकाना होगा किन्तु मैं यह कैसे करूँ युक्ती क्यान ब्रह्म प्रकाश कह मोहा सुरस्य शत्रुर्वै आखुवाह नगह स्म्रतह आउं गजाननं भूता गणाधि से वितं कुमा सुतं शोक मिनाश कालतं नमामि विगनेश्वर पाध पंक जंब यहां तो कुछ भी स्थिद नहीं था फिर यह भोजन का पात्र घ्रा कैसे अरे यह तो असंभव है महाराज मान से मिष्ठान में कैसे पारिवर्दित हो गया महाराज यह देखिए यह मदीना जन में परिवर्दित हो गया गनेश के स्पर्च से जो कुछ भी तामसिक था वो सब कुछ अब सात्विक हो गया है वो यही था मुर्खो किसी कार रगे नहीं हो तुम एक बालक तुम्हारे होते वह यहां आया और सुरक्षी चला गया अरे मुर्खो तुमको इतनी सी भड़क नहीं पड़ी अंभू क्या देखरे हो वेदमाता जहां इस्तित है वाकी सुरक्षा और कड़ी कर दो वो बालक अवश्य वेदमाता को ढूनने का परियास करेगा जाओ और अबभ बना दो मेरे दूर्ख को कुची दुर्ख के दुआ के कुची अपने इस्तान पिस्टित नहीं है कहां गई कहां गई कुची कुची मैं तित प्रसल हूँ और अब तो कुची भी आपके का से क्रवू हां मूशक जी किन्तु हमें शेगरता करने होगी दुर्गमा सुर्ग को ये ग्यात हो चुका है कि मैं उसके नगर में हूँ जब वो मुझे बाहर ढूंडेगा तब उसी अंतरार हम वेद माता को उसके भवन के भीतर ढूंडेंगे इस दुर्ग तक तो हम पहुँच जाएंगे किन्तु इस विशाल का एद्वार को इस कुंजी से कैसे खोल ला है इसका उपाय तो वहीं जाकर करना होगा मुझे अर्थात वो दुष्ट बालक दुर्ग तक वेद माता तक पहुची गिया क्या नहीं ऐसा नहीं हो सकता प्रभू कुंजी का प्रियोक करते है तो आप उस छिद्र तक कैसे पूचेंगे मुशक जी यदि संकल्प में द्रिधता हो तो मार्ग स्वत्त ही उत्पन हो जाते हैं और मा की शक्ती हमें यहां तक लाई है तो अब थोड़ा प्रियास और श्रम तो हमें भी करना होगा ना यह एक उपाय अवश्य है मुशक जी किन्तु इसके लिए हमें स्वयम को प्रकट करना होगा और दुर्गमा सुर को यह अभी तक ज्यात नहीं कि वो अभी किसे ढून रहा है इसलिए हमें गुपत ही रहना चाहिए और मा के दीपक को कदापी प्रकट नहीं करना चाहिए इसलिए हमें अपने इसी आकार में रहकर अपना कार्य संपन्न करना होगा मुशक जी मुशक जी आप यहीं रुक कर मा के दीपक को सुरक्षित रखिए मैं उस द्वार को खोल लेका कोई उपाय ढूनता हूँ और जैसे ये द्वार खोल जाए आप भी भीतरा जाएगा संकल्प धहरी और द्रिंटा वो कुझी है जो किसी भी बंदपड़े मार्ग के ताले को खोल सकती है